Welcome to my channel. Good afternoon friends. GST में आज एक नए topic हम सीखने जा रहे हैं। GST में जो टैक्स का पेमेंट होता है वो दो तरीके से डिटरमाइंड होता है। पहला है Time of Supply और दूसरा है place of supply. Place of supply जब पता चल जाता है तो CGST, SGST और IGST आसानी से जो है डिटरमाइंड हो जाता है, उसका पता लग जाता है कि आपको CGST पे करना है, SGST पे करना है या IGST पे करना है। सिमिलरली Time of Supply जब डिटरमाइंड होता है तो उसके बेसिस पे ये पता लगता है कि आपको टैक्स किस टाइम से ड्यू है। ठीक है, टैक्स का पेमेंट किस टाइम से ड्यू होगा, क्या जब आप invoice इशू करेंगे तो उस समय आपका Time of Supply माना जाएगा, या रेसिपिएंट जब गुड्स को रिसीव करता है उस समय माना जाएगा, या फिर गुड्स जब आपके फैक्ट्री से रिमूव होता है वो Time of Supply मानी जाएगी, या फिर जब रेसिपिएंट आपके goods और services की पेमेंट करता है तो वो Time of Supply माना जाएगा। तो इनमें से क्या एक्चुअल में कंसीडर किया जाएगा Time of Supply को डिटरमाइन करने के लिए, तो आज के इस video में हम वही डिस्कस करने जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, goods और services की सप्लाई जब होती है तो उसकी Time of Supply एक्चुअल में क्या होनी चाहिए, उसमें दो तरीके हैं। दो तरीके से goods और services की सप्लाई होती है, एक Forward चार्ज में होता है, दूसरा reverse चार्ज में होता है। तो हम सबसे पहले गुड्स की जो सप्लाई हो रही है Forward चार्ज में, उसमें हम देखेंगे Time of Supply कैसे डिटरमाइंड होता है, और फिर reverse चार्ज में यदि सप्लाई हुआ तो किस तरीके से Time of Supply को डिटरमाइन किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, आप ले अंत तक video को जरूर वॉच करिएगा तो आपको, ताकि आपको एक एक पॉइंट अच्छे से समझ में आए। सो फ्रेंड्स, चलिए हम वीडियो एक्ट में Time of Supply की डेफिनेशन क्या दी हुई है थोड़ी सी हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं।
GST को स्टार्ट।
Time of supply means what? Time of Supply में क्या होता है कि ये GST में एक पॉइंट ऑफ टाइम जो है मेंशन कर दिया जाता है कि किस पॉइंट ऑफ टाइम से आपकी टैक्स लायबिलिटी ड्यू होगी। ठीक है, GST में सप्लाई का मतलब क्या होता है, supply of goods and services, आप सभी लोग जानते हैं। तो time of supply of goods GST में कौन से सेक्शन में कवर होता है, सेक्शन 12 में कवर होता है। Similarly time of supply of services किस में कवर होता है, सेक्शन 13 में कवर होता है। यानी सेक्शन 12 में हम अभी देखने जा रहे हैं कि गुड्स को यदि आप सप्लाई करते हो तो उसमें क्या एक्चुअल में टाइमिंग आपकी होगी सप्लाई की, जिसके बेसिस पे आप टैक्स को पेमेंट करेंगे। सिमिलरली सेक्शन 13 में आपको प्रोविजंस दिया हुआ है कि यदि आप services की सप्लाई करते हो तो कौन सा एक्चुअल पॉइंट ऑफ टाइम होगा जिसके जो जहाँ से कि आपका टैक्स लाइबिलिटी ड्यू होगा। सो फ्रेंड्स चलिए हम देखते हैं। सो Forward charge में यदि गुड्स की सप्लाई होती है तो उसमें Time of Supply टैक्स के पेमेंट के लिए क्या कंसीडर किया जाएगा GST law में। आप इस स्लाइड में देख सकते हैं कि time of supply of goods under forward charge mechanism, इन तीनों डेट में से जो सबसे कम डेट होगा वो डेट Time of Supply मानी जाएगी टैक्स के पेमेंट के लिए। यानी कि सप्लायर जब अपने गुड्स के सप्लाई की invoice इशू करता है वो वाली डेट, और जिस दिन वो पेमेंट रिसीव करता है वो वाली डेट, और जिस दिन उसे invoice इशू कर देना चाहिए GST law के तहत वो वाली डेट, इन तीनों में से जो डेट सबसे कम होगा वो Time of Supply मानी जाएगी। तो अब पेमेंट की जो डेट है उसमें भी दो तरीके के डेट्स कंसीडर किए जाते हैं GST law में। पहला डेट तो वो है कि जिस दिन सप्लायर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में पेमेंट की एंट्री करता है। दूसरा डेट है कि सप्लायर के बुक्स ऑफ अकाउंट, सप्लायर्स के बैंक अकाउंट में जिस दिन पेमेंट क्लियर होगा वो दोनों, वो डेट और बुक्स ऑफ अकाउंट की डेट, इन दोनों में से जो कम होगा वो डेट यहाँ पे पेमेंट वाली कंसीडर की जाएगी। ठीक है, तो अब invoice सप्लायर को किस दिन इशू कर देना चाहिए वो भी हम अभी नेक्स्ट स्लाइड में देखने जा रहे हैं कि कब तक उसे invoice इशू कर देना। सो GST में हमें invoice कब इशू करना है, सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, आप मेरे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो गुड्स की जब सप्लाई होती है तो उस टाइम पे invoice आपको कब इशू करना है, उसमें भी क्या है कि goods involving the movement of goods, no movement of goods, sale और रिटर्न ऑफ सप्लाईज, services के केस में है कि services का भी देखते हैं बाद में। तो गुड्स के केस में है कि यदि मान लीजिए कि आपका गुड्स आपकी फैक्ट्री से निकल करके किसी दूसरे स्टेट में जाता है या फिर विद इन द स्टेट में रहता है, लेकिन मूवमेंट उसमें इन्वॉल्व है, तो उस केस में आपको invoice either on और बिफोर द रिमूवल ऑफ गुड्स, यानी कि जिस दिन निकलता है या तो उसी दिन आप invoice इशू कर दीजिए या फिर उसके पहले ही आप invoice का इशू कर दीजिए। GST law में ये डेट है invoice को इशू करने का। ठीक है, दूसरा है कि यदि गुड्स में कोई भी मूवमेंट ही इन्वॉल्व नहीं है, जैसे एग्जांपल के तौर पे आप किसी भी मशीनरी की इंस्टॉलेशन साइट पे जाके करते हो या फिर आप जो है लेट से दैट कि लिफ्ट की कहीं इंस्टॉलेशन करनी है, तो उस केस में क्या है कि इसमें कोई भी मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व नहीं है। सिमिलरली यदि आप किसी शॉपिंग मॉल में जाते हो तो वहाँ पे आपको गुड्स तुरंत डिलीवर हो जाता है, वहाँ पे मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व नहीं है। ठीक है, तो ये सब कैटेगरी में क्या होता है कि जिस टाइम डिलीवरी होगा गुड्स का उसी टाइम पे invoice इशू कर देना है। ठीक है, इसके बाद क्या है कि यदि गुड्स सैंपल के रूप में जाता है तो उस टाइम पे किस तरीके से आपको invoice इशू करनी है, हालांकि ये मेरे अभी इस वीडियो में हम इस पे नहीं डिस्कस करेंगे। और services के केस में ये है कि आप जिस दिन services की सप्लाई करते हो उस डेट से 30 दिन के अंदर आपको invoice इशू कर देनी है। और जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं वो 45 दिन का उनको टाइम दिया जाता है कि जिस दिन वो services सप्लाई की उसके 45 दिन के अंदर वो invoice को इशू कर दें। तो ये है gst law में invoice को इशू करने की डेट, आपको उसके पहले इशू कर दीजिए या फिर इस डेट तक आपको हर हाल में invoice इशू करना है। अब बढ़ते हैं अपने आगे, आगे के स्लाइड की ओर। सो, यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने तीन एग्जांपल लिया हुआ है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। यदि goods की सप्लाई Forward charge में होती है तो उसमें Time of Supply कैसे निर्धारण होता है। जैसे मान लीजिए goods का डेट ऑफ रिमूवल 25 अगस्त दिया हुआ है और आपने invoice जो है इशू की 21 अगस्त को, और पेमेंट जो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुआ वो 5 सितंबर को हुआ, लेकिन बुक्स ऑफ अकाउंट में आपने 4 तारीख को एंट्री कर दी, तो इन दोनों में से जो सबसे लोअर होगा वो डेट ऑफ पेमेंट माना जाएगा, यानी 4 सितंबर। और date of receipt show by the recipient ये इररिलेवेंट है इस केस में। अब इन तीनों में क्या होगा कि हमारा Time of Supply क्या माना जाएगा, तो मैंने बताया date of invoice, date of date of removal, यानी कि जिस दिन invoice GST law के तहत इशू हो जाना चाहिए 25 अगस्त, ठीक है, और जो आप एक्चुअल में invoice इशू कर रहे हो 21 अगस्त और डेट ऑफ पेमेंट, इन तीनों में से जो सबसे कम होगा डेट वो हमारा डेट क्या हो जाएगा, Time of Supply हो जाएगा। तो 25 अगस्त, 21 अगस्त और 4 सितंबर, आप इन तीनों में से देखिए सबसे कम कौन सा है, 21 अगस्त है, तो Time of Supply ये हो जाएगी। सिमिलरली इसमें देखिए 25 अगस्त डेट ऑफ रिमूवल है, 31 अगस्त को invoice इशू किया आपने, और यहाँ पे बैंक क्रेडिट और बुक्स ऑफ अकाउंट में जिस दिन एंट्री हुई है तो इन दोनों में से जो सबसे कम होगा 16 अगस्त और 31 अगस्त और 25 अगस्त, तो यहाँ पे 16 अगस्त सबसे कम है, तो ये Time of Supply माना जाएगा। इसी तरीके से आप तीन तीसरे एग्जाम्पल में भी आप देख सकते हैं Time of Supply 23 अगस्त का है। तो इस तरीके से Time of Supply goods के goods के सप्लाई के केस में निकाला जाता है ताकि आपका टैक्स का जो पेमेंट है वो उस डेट से काउंट होना चालू हो जाता है। Goods की सप्लाई में यदि डिलीवरी इन्वॉल्व है, मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं है, जैसे यहाँ पे लिफ्ट और एस्केलेटर्स का हमने एग्जांपल लिया हुआ है, लिफ्ट और एस्केलेटर्स में को मूव करके नहीं ले जा सकता है, वो साइड पे एक्चुअली इंस्टॉलेशन होता है, बहुत सारे पार्ट्स को इकट्ठा करके उसकी इंस्टॉलेशन होती है। इस केस में Time of Supply क्या मानी जाएगी, जैसे जैसे डेट ऑफ रिमूवल आपका 25 अगस्त है, date, date on made available यानी जिस दिन लिफ्ट तैयार होकर के क्लाइंट को हमने डिलीवर कर दिया, ठीक है, इकतीस अगस्त, इकतीस अक्टूबर को हमने किया, और invoice हमने कब इशू किया, दो, दो नवंबर को किया। बैंक में हमारे पेमेंट कब आया, आठ, आठ नवंबर को आया, और बुक्स में हमने एंट्री कब की, 4 नवंबर को की, और ये इररिलेवेंट है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में ये वाला डेट, ये डेट और ये डेट, इन तीनों में से जो सबसे कम होगा वो डेट हमारा Time of Supply माना जाएगा। तो इस डेट में इकतीस अगस्त है, दो नवंबर है और इसमें दोनों में से जो कम होगा चार चार नवंबर। तो इसमें इकतीस अगस्त हमारा Time of Supply माना जाएगा। ये वाला डेट हम नहीं लेंगे, इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि इसमें मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी पड़ेगी। तो जहाँ एक्चुअल डिलीवरी होती है वहाँ पे जिस दिन डिलीवरी होगा उसी दिन हम invoice इशू कर देंगे, ठीक है। सो, अब हम बात कर लेते हैं कि reverse charge मैकेनिज्म में यदि गुड्स की सप्लाई होती है तो उसमें Time of Supply कब निर्धारित किया जाएगा, ठीक है। तो reverse charge में टैक्स का पेमेंट किसके ऊपर ड्यू होता है, तो रेसिपिएंट के ऊपर ड्यू होता है। रेसिपिएंट वही रेसिपिएंट ही टैक्स का पेमेंट करता है, क्योंकि जो सप्लायर होता है वो एक अनरजिस्टर्ड हो सकता है, या फिर यदि वो रजिस्टर्ड है तो उसे GST law में मना किया गया है टैक्स का पेमेंट करने के लिए। कुछ ऐसे केसेस हैं जिसमें कि रेसिपिएंट को ही GST law में reverse charge मैकेनिज्म के तहत टैक्स का पेमेंट करना पड़ता है। तो Time of Supply क्या मानी जाएगी, जैसे जिस दिन जिस दिन गुड्स रिसीव करता है रेसिपिएंट वो वाली डेट, जैसे मान लीजिए फिफ्थ सितंबर, ठीक है, फिफ्थ सितंबर। इसके बाद जब गुड्स को रिसीव करने के बाद रेसिपिएंट क्या कर रहा है, अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में एंट्री कर रहा है एट सितंबर को, ठीक। और उसके बैंक अकाउंट से पेमेंट कब डेबिट हुआ, टेंथ सितंबर को डेबिट हुआ। तो इन दोनों में से जो सबसे कम डेट होगा यानी एट सितंबर, एट सितंबर। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है कि यदि मान लीजिए कि सप्लायर ने को, कोई भी डॉक्यूमेंट या फिर invoice आपको इशू करी है तो उसके तीस दिन के बाद वाली डेट, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए सप्लायर ने इशू किया आपको invoice या डॉक्यूमेंट, तो उस पर जो डेट दी हुई है वो दो सितंबर दी हुई है, तो तीस दिन बाद यानी कि थर्टी, तीस दिन बाद यानी कि सेकेंड अक्टूबर आपका आएगा, ठीक है, सेकेंड अक्टूबर। तो इन तीनों में से जो सबसे कम डेट होगा वो Time of Supply माना जाएगा, यानी कि फिफ्थ सितंबर, एट सितंबर और सेकेंड अक्टूबर। तो इस केस में क्या हो रहा है, सबसे कम डेट क्या है, फिफ्थ सितंबर है, तो फिफ्थ सितंबर हमारा Time of Supply माना जाएगा। इस दिन से आपका टैक्स का पेमेंट ड्यू हो जाएगा। Time of supply in case of supply of services, यदि services की सप्लाई आप करते हो तो उस केस में Time of Supply क्या माना जाएगा, सेक्शन थर्टीन टू में हम इसको डिस्कस करते हैं। तो services की सप्लाई में दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं जिसके बेसिस पे हम Time of Supply को डिटरमाइन करेंगे। पहला तो ये है कि यदि if invoice is issued within the prescribed limit, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि यदि services की सप्लाई आप करते हो तो उसकी invoice आपको जिस दिन आपने सप्लाई की services की उसके तीस दिन के अंदर invoice इशू हो जानी चाहिए। ये उस केस में यदि आप यदि आप invoice within the prescribed limit यदि आप इशू कर देते हो तो उस केस में जो Time of Supply माना जाएगा इन दोनों में से कम जो होगा डेट, यानी date of issue of invoice और date of receipt of payment, इन दोनों में से जो सबसे कम होगा वो डेट आपकी Time of Supply मानी जाएगी। यदि आपने जिस दिन आपने सप्लाई करी services की, आपने invoice को तीस दिन के अंदर इशू ना करके आपने मान लीजिए चालीसवें दिन इशू किया, तो उस केस में Time of Supply क्या क्या माना जाएगा, तो उस केस में Time of Supply Date of provision of service यानी जिस दिन जिस दिन services की सप्लाई हुई और जिस दिन पेमेंट आपको रिसीव हुआ, इन दोनों में से जो सबसे कम वाली डेट होगी वो डेट Time of Supply माना जाएगा। इसलिए Time of Supply के केस में ये दोनों केसेस आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे, ठीक है। अब हम आगे इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। इस केस में हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि जैसे यहाँ पे एक अंबेडकर कॉलेज है, इन्होंने सौ ऑडिटोरियम को अपने एनुअल फंक्शन के लिए बुक किया हुआ है 12 जनवरी को, और 12 जनवरी को उन्होंने बीस हज़ार रुपये एडवांस का पेमेंट भी कर दिया और एनुअल फंक्शन जो होगा वो 8 फरवरी को होना था, ठीक है। और इसके लिए फिर invoice कब इशू हो रहा है, दस फरवरी को हो रहा है पचास हज़ार रुपये का, जिसमें कि तीस हज़ार रुपये बैलेंस पेएबल था, उसका पेमेंट सोलह फरवरी को हो रहा है। फ्रेंड्स अब याद करिए अपने प्रोविज़न को, यदि invoice within the time limit यदि इशू होता है तो उस केस में Time of Supply क्या माना जाएगा, date of issue of invoice और date of payment whichever is earlier. अब तब इसमें देखिए कि यदि हम बात करते हैं कि invoice कब इशू हो जाने चाहिए, तो आपका जो एनुअल फंक्शन कब हेल्ड हुआ है, सप्लाई services की कब हुई है, वो आठ फरवरी को हुई है, तो आठ फरवरी से तीस दिन आप जोड़ लीजिए, तो तीस दिन यानी आठ मार्च तक invoice इशू हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे invoice दस फरवरी को इशू हो रहा है, यानी कि हमारा invoice जो है with in the time limit हो रहा है, तो हमारा जो पहला वाला प्रोविज़न था वो अप्लाई होगा, यानी date of date of issue of invoice और डेट ऑफ पेमेंट। तो बीस हज़ार का जो बीस हज़ार का जो डेट है वो बारह जनवरी है और डेट ऑफ पेमेंट कब है, सोलह फरवरी है। तो दोनों में से सबसे कम कौन सा डेट हुआ, बारह जनवरी हुआ। तो बीस हज़ार के लिए जो Time of Supply मानी जाएगी वो बारह जनवरी मानी जाएगी, यानी बारह जनवरी से आपका बीस हज़ार पे टैक्स का पेमेंट ड्यू हो जाएगा। जो बैलेंस तीस हज़ार रुपये बचेगा उसके लिए Time of Supply क्या माना जाएगा, तो बैलेंस के लिए मैंने ये बताया कि बैलेंस के लिए क्या है कि जिस दिन आपने सब invoice इशू करा टेन फरवरी और जिस दिन पेमेंट आपने रिसीव करा, इन दोनों में से जो सबसे कम डेट होगा यानी टेन फरवरी, तो टेन फरवरी आपका क्या माना जाएगा, Time of Supply किस अमाउंट के लिए, तीस हज़ार के लिए, ठीक है। तो ये दोनों डेट आपको ध्यान रखनी है। पहले एडवांस जो पेमेंट रिसीव होता था उसको GST law में पहले उतना नहीं फोकस किया जाता था, लेकिन अब एडवांस पेमेंट को भी वो कंसीडर कर रहे हैं, उसकी Time of Supply वो डिटरमाइन कर रहे हैं टैक्स के पेमेंट के लिए, इसलिए ये चीज़ को आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। Services की सप्लाई यदि reverse charge में यदि होती है तो उस केस में Time of Supply कैसे मानी, कैसे डिटरमाइन की जाएगी, सेक्शन थर्टीन थ्री में उसको डिटरमाइन किया जाएगा। तो services के केस में भी वही चीज़ है जैसे मैंने goods के केस में बताया कि यहाँ पे रेसिपिएंट ही टैक्स का पेमेंट करेगा, तो उसके लिए टैक्स का पेमेंट करने के लिए कौन सी टाइम जो है मानी जाएगी सप्लाई की। तो यहाँ पे आप देख लीजिए पहला और दूसरा डेट। पहला डेट तो ये है कि रेसिपिएंट के बुक्स ऑफ अकाउंट में किस दिन पेमेंट की एंट्री हो रही है services के लिए, और दूसरा उसके बैंक अकाउंट से पेमेंट कब जो है डेबिट हो रहा है। इन दोनों में से जो सबसे कम वाली डेट होगी वो ले लीजिए। और सेकेंड डेट ये है कि यदि सप्लायर आपको कोई डॉक्यूमेंट इशू करता है services की सप्लाई के लिए या invoice इशू करता है तो उस डेट से 60 डेज़ के बाद वाली जो डेट है वो डेट आपको लेनी है। तो इन दोनों में जो डेट सबसे कम होगा वो date time of supply reverse charge mechanism के तहत कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए फिफ्थ सितंबर को आपका पेमेंट जो है आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आपने एंट्री करी और बैंक अकाउंट से आपका एट सितंबर को पेमेंट जो है डेबिट हो रहा है, और यहाँ पे जो सप्लायर ने जो services सप्लाई की आपको वो invoice आपको या कोई डॉक्यूमेंट इशू कर रहा है तो उस पर फर्स्ट सितंबर की डेट मेंशन है, तो उससे सिक्सटी डेज़ का यानी कि तकरीबन वन फर्स्ट नवंबर की डेट आ रही है, सिक्सटी डेज़ का जो डेट आ रहा है। तो इन इन दोनों में से जो सबसे कम यानी फिफ्थ सितंबर और ये इलेवेंथ सितंबर, तो इन दोनों में जो सबसे कम है यानी फिफ्थ सितंबर का जो डेट है वो Time of Supply माना जाएगा reverse charge mechanism के केस में। सो फ्रेंड्स, ये ये सारी जो टॉपिक्स थी जो मैंने आपको समझाया Time of Supply क्या होती है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो यदि अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, और यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और फ्रेंड्स, यदि आप GST से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं या, या आप इनकम टैक्स से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं या, या आप स्टूडेंट हैं, आपको किसी भी topic पे यदि आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, ताकि हम कुछ नए नए वीडियोस आपके लिए ला सकें और हमारा भी, हम भी लर्न कर सकें और आपको भी हम लर्न सिखा सकें friends. So thank you so much for watching this video. Thank you so much.